नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Government Education में। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है आपके ग्रुप फोर एग्ज़ाम जो लोग तैयारी कर रहे हैं उसके लिए, और अभी जो फॉरेस्ट गार्ड का है तो आपको उसकी एग्ज़ाम डेट भी पता पड़ चुकी होगी। उसके एग्ज़ाम जो है वो आपको 25 तारीख से देखने को मिलेंगे इसी मंथ में। वैसे जो है वो 22 से स्टार्ट था। तो अब देखिए यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि जिन एग्ज़ामों में जो अपडेट देखने को मिली, क्योंकि अभी आपको पता हो तो अभी एडमिट कार्ड बहुत से स्टूडेंट्स के जो है वो डाउनलोड नहीं हो रहे हैं, तो इस वजह से जो है वो ये तो डिसाइड था कि एग्ज़ाम डेट बढ़ जाएगी, क्योंकि ऑल ओवर देखा जाए तो 10 दिन पहले या एक हफ्ते पहले जो है वो एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाते हैं। ओके, और आपने देखा था कि आज ही रात, मतलब आज की रात नहीं कल रात को जो है वो एडमिट कार्ड जो है वो देखने को मिले थे, जो कि फॉरेस्ट गार्ड हो गए, क्षेत्र रक्षक हो गए और बाकी के हो गए। अब इसमें दो पेपर हैं तो काफ़ी दिन तक जो है वो ये एग्ज़ाम चलने वाला है। ठीक है, अगर एक ही पेपर होता है जिसमें फॉरेस्ट गार्ड, क्षेत्र रक्षक और जो जेल प्रहरी के हो गया, ठीक है, तो इन सब के जो है वो एक ही साथ होते तो, लेकिन अब दो दो देखने को मिल रहे हैं, जिसके अंतर्गत आपको मैंने बताया भी था कि जो वन रक्षक हो गए, क्षेत्र रक्षक हो गए और जेल प्रहरी हो गए, इसका जो है वो एक एग्जाम होना है, और जेल सुप्रिटेंडेंट वाला था तो उसका जो है वो अलग से एग्जाम होना है। ओके, तो मैं यहाँ पर आपको एग्ज़ाम डेट की तरफ ले चलता हूँ सीधा सीधा, और आप देखोगे यहाँ पर एग्ज़ाम डेट जो है चेंज हो चुकी है और आपने देखा भी होगा। तो ये तो हो गई 25 मई, जैसे कि मैंने आपको थंबल में दिखा दिया है, वहाँ पर जो पिछला एडमिट कार्ड जो जारी हुआ था उसमें मैंने आपको बता दिया था। तो 25 मई से लेकर नहीं जो है वो 20 जून तक ये एग्ज़ाम चलना है। तो ऑल ओवर ये मान के चलिए कि आपका एग्ज़ाम जो है वो 25 दिन तक जो है वो चलेगा। ओके, वहीं बात की जाए तो ग्रुप फोर में, ग्रुप फोर में भी डेट चेंज कर दी गई है। पहले जो है वो था ये जुलाई में था, देखिए तीन बार इसकी डेट चेंज की गई है। पहले अगस्त में था, फिर जुलाई में कर दिया गया, और अब जो है वो 15 जुलाई से जो है वो एग्ज़ाम होना है। 2 जुलाई को एग्ज़ाम था, लेकिन 15 जुलाई को अब आपको एग्ज़ाम देने को मिल जाएगा। तो आप ये मान के चलिए कि आपको जो है वो तेरह, बारह तेरह दिन जो है वो यह एग्ज़ाम बढ़ चुका है ग्रुप फोर का। तो आपके लिए बहुत अच्छा मौका है, ये एक्स्ट्रा दिन जो भी बचेंगे उसमें आपको अच्छे से प्रिपरेशन करनी है, अच्छे से रिवाइज करना है। ये मान के चलिए कि जिन लोगों का मान लो 2 तारीख को एग्ज़ाम होना था, उनके लिए अब थोड़ा दिन मिल गए हैं, तो इस दिनों को जो है वो आपको यूटिलाइज करना है अच्छे से, जिससे आपके अच्छे से मार्क्स आ पाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स आ पाएँ, 85 प्लस आपके मार्क्स आ पाएँ। ओके, तो ये कोशिश आपकी रहनी चाहिए बचे हुए दिनों में। ओके, तो ये चीज़ें थी जो अपडेट हैं आपके लिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रैक्टिस कीजिए क्वेश्चनों की, ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे तभी आपकी जो है वो हर क्वेश्चन पर, हर चीज़ों में आपकी समझ बढ़ेगी। ओके, थ्योरी थ्योरी पढ़ने से कुछ नहीं होता, थ्योरी आप पढ़ते हो ठीक है, पढ़ना भी ज़रूरी है थ्योरी, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तो वो क्वेश्चन आपसे गलत हो जाएंगे। तो क्वेश्चन करना, प्रैक्टिस बहुत ही ज़रूरी है। तो इन चीज़ों को आप ध्यान दे रखते हुए अपनी तैयारी को आगे बढ़ाते रहना है। और जितने भी दिन बचे हुए हैं आपके पास, तो ऑल ओवर देखा जाए तो अभी हम देखा जाए तो 50 दिन आपके पास हैं। इन 50 दिनों में आपको अच्छे से तैयारी करनी है ग्रुप फोर वालों के लिए। और जिन लोगों का अभी फॉरेस्ट गार्ड का पेपर है तो उनसे मैं कहना चाहूँगा कि जो अभी दिन बचे हुए हैं जिनके, जिनका 25 तारीख को एग्जाम है, वो नया कुछ नहीं पढ़ें, आप प्रैक्टिस कर सकते हो और रिवीजन कर लीजिएगा। जितने भी दिन बचे हुए हैं, मतलब 25 तारीख से एग्ज़ाम है, तो आप समझिए कि अभी सो है जितने भी एक हफ्ता के करीबन मान के चलो आप, तो आप ये मान के चलिए कि जितने भी दिन ये बचे हुए हैं इसमें आपको सिर्फ किस पर रिवीजन पर फोकस करना है, नया पढ़ने की आपको ज़रूरत नहीं है और घबराना नहीं है। देखिए आप अगर सोचते हो कि मेरा 25 को ही पड़ गया तो और बाद में जिन लोगों को एग्ज़ाम है उनको एडवांटेज मिल जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा। अगर आपका फर्स्ट शिफ्ट में है तो वो उस हिसाब से एग्ज़ाम का पैटर्न है और आपको वहाँ पर सिंपल ही देखने को मिलते हैं फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन थोड़े। ओके, तो डोंट वरी, आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, आपका अच्छा मौका है। आप पहले दिन जो है वो आप एग्ज़ाम दे के जो है फ्री हो जाओगे, बाकी आप एग्ज़ाम में अगले दिन जो है वो अपनी दूसरे एग्ज़ाम की तैयारी कर पाओगे, है ना। तो यही चीज़ें हैं, आपको ध्यान में रखते हुए तैयारी करना है और बिल्कुल घबराना नहीं है। रिजल्ट के बारे में हमें नहीं सोचना है, रिजल्ट जो भी होगा अच्छा होगा, लेकिन अपनी बेहतर तैयारी आपके लिए अपना जो पूरा एफर्ट है वो आपको अपनी तैयारी में देना है, जिससे आपका सिलेक्शन हो। ओके, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंडों के साथ, और जिनका भी अभी एग्जाम है उन सभी के लिए ऑल द बेस्ट. अच्छे से रिवीजन कीजिए, फोकस कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चनों की प्रैक्टिस कीजिए। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।